आज कल रिष्टे सूर्य मुखी के फूल की तरह हो गए हैं जिदर फाइदा दिखता है उसी तरह घूम जाते हैं ऐसे रिष्टों को त्याग देना ही बहतर है और सांती सांत जिंदगी में जो भी बुरा लगे उसे आप त्याग दो चाहे वो कोई विचार हो कोई कर्म हो या तुमने मेरे लिए किया ही क्या है दोस्तों बाहर की परेशानियों से नहीं हम अपने अंदर की कमजोरियों से हार जाते हैं इसलिए कभी निंदा से घबरा कर अपने लक्ष को मत छोड़ना क्योंकि लक्ष मिलते ही निंदा करने वालों की आपके प्रती राय बदल जाती है और कभी कोई गलती हो जाए, तो याद रखना कि गलती करने का कोई सही समय नहीं होता, और नहीं उसे सुधारने का कोई समय बुरा होता है, किसी ने क्या खूब पूछा, जब भगवान हर जगे हैं, तो मंदिर के हो जाते हो, उसका जवाब भी बेहदी खूब सूरत था, तो कंडिशन के हिसाब से बदलती रहती है, अगर चाय में मक्खी गिरे, तो चाय फेक देते हैं, और अगर घी में गिरे, तो मक्खी को फेक देते हैं, माना कि आप किसी का भागे नहीं बदल सकते, लेकिन एक अच्छी प्रेड़ना और सलाह देकर, किसी का मार्कदर्शन जरूर कर सकते हो, इसलिए कभी भी मौका मिले, तो जीवन में सार्थी बने, स्वार्थी नहीं, और याद रखें, कुदरत जानबूज कर हमें मुश्किल हालातों में डालती है, ताकि हम उन लोगों के चेहरों पे लगे नकाब देख सकें, जिन पर हम आखे बंद करके भर जोसा करते थे, जिन लोगों के अभी एक्जाम चल रहे हैं, उनसे बस इतना कहना चाहूंगा, आखों में नींद बहुत है, पर सोना नहीं है, यही समय है कुछ करने का मेरे दोस्त इसे खोना नहीं है, सपना एक देखोगे, मुश्किल हजार आएंगी, लेकिन वो मनजर ब प्रिगड़ा मुकदर नहीं समरता, दुनिया को जीतने का होसला रखो, एक हार से कोई फखीर नहीं बनता, और एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता, सफलता की पोशाक कभी तैयार नहीं मिलती, इसे बनाने के लिए मेहनत का हुनर होना चाहिए, दुनिया में सबसे कीमती कहना इंसान के परिश्रम का होता है, और जिंदिगी में सबसे अच्छा साथी इंसान का आत्म विश्वास होता है, वीडियो के अंत में बस अतना कहना चाहूंगा किसी के वर्तमान को देखकर उसके भविश्य का मजाक मत बनाना, क्योंकि समय में इतनी तागत है कि वो कोई